आज हम देखेंगे कि घर की बची हुई सब्जियों से हम कैसे सैंडविच तैयार कर लें। तो इस वीडियो में हम bread और बची हुई सब्जियों से सैंडविच बनाना सीखेंगे।
सबसे पहले हम एक बाउल लेंगे और उसमें थोड़ा सा बेसन लेंगे। बेसन को हम बाउल में डाल के जितना हमें ज़रूरत हो उतना हम बेसन लेंगे। फिर इस बेसन को हम अपनी ज़रूरत के हिसाब से लेके इसमें हम थोड़ा नमक, थोड़ा गरम मसाला और हल्दी और जो भी आपको डालना हो आप उसमें थोड़ा अजवाइन डाल के उसको मिक्स करेंगे प्रॉपरली, ताकि हमारा जो है मिक्सचर अच्छे से बन जाए। देखिए इस प्रकार हमने इसको मिला दिया है। अब इसको मिलाने के बाद हमको इसमें थोड़ा पानी डालना है। इसमें बहुत ज़्यादा पानी मत डालिएगा, ज़रूरत के हिसाब से थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसको मिक्स करते रहिएगा, ताकि ये बहुत ही डाइल्यूट मिक्सचर ना बने, थोड़ा डेंस ही रहे। और इसको हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के प्रॉपरली मिला मिला के हम अच्छे से एक थिक जो है इसका मिक्सचर तैयार कर लेंगे। मिक्सचर तैयार करने के बाद अब हमारे पास जो भी दिन की बची हुई सब्जी रहेगी उस सब्जी को हम इस मिक्सचर में धीरे-धीरे डाल के इसको भी हम इस मिक्सचर में प्रॉपरली मिला देंगे। देखिए हम यहाँ पे धीरे-धीरे इस वेजिटेबल को इसमें डाल के हमने इसको मिलाना शुरू कर दिया है। अब इसको पूरी तरह से जब इसमें हमारा वेजिटेबल मिक्स हो जाए तो हम इसको प्रॉपरली मिक्स करके हम इसको अब अपने oven के अंदर डालेंगे। लेकिन उसके पहले हम देख लेंगे कि ये मिक्सचर प्रॉपरली बना है कि नहीं। देखिए यहाँ पे पूरी तरह से ये सेट हो गया। अब हम अपने microwave oven को हम स्टार्ट करेंगे और उसको हम microwave पे पावर हाई पे लगा के मुश्किल से इसको सिक्स मिनट टाइमर पे हम सेट करेंगे, या आपके हिसाब से आप जितना देर आपको लगे आप उतना मिनट के लिए इसको सेट कर सकते हैं। तो इसको हमने प्लेट पे रख दिया है और प्लेट पे रख के डोर बंद करके हमने यहाँ पे इसको पी हाई पे लगाया है और हमने टेन मिनट्स का लगाया है इसको कुक होने के लिए, लेकिन हम इसको सिक्स मिनट पे ही निकालेंगे। देखिए यहाँ पे सिक्स मिनट के बाद ये हमारा जो है पक के रेडी हो गया है मिक्सचर। इसमें सब्जी और हमारा जो मिक्सचर था दोनों प्रॉपरली पक गया। अब हम यहाँ पे ब्राउन bread लेंगे और उसके तीन पीसेस हमने यहाँ पे लिए हैं और एक के ऊपर एक हम इसको ऐसे लगा के इस मिक्सचर को प्रॉपरली और इसको तैयार कर लेंगे। इस पर आप चीज़ भी डाल सकते हैं, जैसे हमने इस पर चीज़ डाला ऊपर से, ये चीज़ डिज़ोल्व होकर इसमें बहुत अच्छा लगता है। अब इसको हम ऊपर से कवर कर देंगे और ये दोनों को आपस में चिपका के आप बटर भी यूज कर सकते हैं, चिपका के ऐसे हम एक पीस तैयार कर लेंगे। फिर दूसरा पीस भी तैयार ऐसे ही हमने कर लिया है। अब इन दोनों को हम फिर oven में डाल के और grill वाले स्टैंड पे इनको रख के हम इनको grill करेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पे प्रॉपरली इसको oven में सेट कर दिया है। अब इसको सेट करने के बाद हमने इसको grill मोड पे डाल के सिक्स मिनट के लिए हमने grill स्टार्ट कर दिया है। अब देखिए ये ऊपर से grill हो जाएगा। उसके बाद हम इसको थोड़ी देर बाद दूसरे साइड से भी grill कर लेंगे और इस प्रकार ये हमारा एक कुरकुरा sandwich बनके तैयार हो जाएगा। बनने के बाद आपको ऐसा दिखेगा।